नमस्कार, मेरा नाम है रवि, आपका स्वागत करता हूं Arthvardhan चैनल में। Recently Association of Mutual Funds of India ने एक डेटा रिलीज़ किया है, जिसके अकॉर्डिंग कौन से फंड में सबसे ज़्यादा AUM है वो यहाँ पर बताने की कोशिश करी गई है। AUM का मतलब होता है Asset Under Management. जो भी हम इन्वेस्टमेंट करते हैं किसी भी फंड के अंदर, वो इन्वेस्टमेंट के वैल्यू को हम AUM कहते हैं। सिंपल लैंग्वेज में Asset Under Management. अगर किसी फंड में AUM ज़्यादा है, मतलब उस फंड के अंदर लोगों का ट्रस्ट भी ज़्यादा है, इसी की वजह से लोग ज़्यादा उस फंड में इन्वेस्टमेंट करते हैं। आप भी अपना इन्वेस्टमेंट इस लिस्ट के अकॉर्डिंग प्लान कर सकते हो। ये फंड्स कौन से कैटेगरी में आते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा, ताकि आपको इन्वेस्टमेंट में और भी आसानी हो जाए। हमारी लिस्ट में पहला फंड है Kotak Flexicap Fund, जिसका AUM है 37,100 करोड़ का, जिसमें ग्रोथ आई है पिछले साल के मुकाबले 3% का। ये एक फ्लेक्सी कैप कैटेगरी का फंड है। इसमें फंड मैनेजर को पूरी आज़ादी रहती है कि वो अक्रॉस the market cap और अक्रॉस the sector किसी भी स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट कर सकता है। हमारी लिस्ट में दूसरा फंड है Axis Bluechip Fund, जिसका AUM है 35,700 करोड़ का, जो कि एक लार्ज कैप कैटेगरी का फंड है। इसमें ग्रोथ आई है पिछले साल के मुकाबले 32% का। तीसरा फंड हमारे लिस्ट में है Axis Long Term Equity Fund, जिसका AUM है 32,100 करोड़ का। ये एक ELSS category का फंड है, मतलब ये एक टैक्स सेवर फंड है। इस फंड में इन्वेस्टमेंट करने से पहले आपको ये हमेशा ध्यान में रखना है कि अगर आप इस फंड में इन्वेस्टमेंट करते हो तो आपका इन्वेस्टमेंट 3 साल के लिए लॉक हो जाएगा। इस फंड में ग्रोथ आई है पिछले साल के मुकाबले 8% की। चौथा फंड है SBI Bluechip Fund, जिसका AUM है 31,900 करोड़ का। ये भी एक लार्ज कैप कैटेगरी का फंड है। पांचवा फंड है Mirae Asset Large Cap Fund, जिसका AUM है 31,900 करोड़ का, जिसमें ग्रोथ आई है अराउंड 24% की। ये भी एक लार्ज कैप कैटेगरी का फंड है। लार्ज कैप कैटेगरी के फंड इंडिया की टॉप 100 कंपनीज में से बनाया जाता है। छठा फंड है ICICI Prudential Blue Chip Fund, इसका AUM है 31,600 करोड़ का। ये भी एक लार्ज कैप कैटेगरी का फंड है। हमारा सातवां फंड है HDFC Mid Cap Opportunities Fund, इसका AUM है 31,300 करोड़ का। ये एक मिड कैप कैटेगरी का फंड है, मतलब इस फंड में ऐसे स्टॉक्स हैं जो मिड कैप कैटेगरी में से बिलोंग करते हैं। हमारा आठवां फंड है HDFC Flexicap Fund, जिसका AUM है 27,500 करोड़ का, जिसमें ग्रोथ आया है 9% का। ये एक फ्लेक्सी कैप कैटेगरी का फंड है। नौवां फंड है SBI Focused Equity Fund, जो कि मेरा फेवरेट फंड है। इसका AUM है 24,900 करोड़ का।
इस फंड में एक शानदार ग्रोथ देखने को मिली है 57% की, जो कि बहुत ही शानदार है। ये एक फोकस्ड कैटेगरी का फंड है। फोकस्ड कैटेगरी के फंड का मतलब होता है कि इस फंड में जितना हो सके उतना मिनिमम स्टॉक्स को रखा जाता है। फोकस्ड कैटेगरी के फंड में 30 से ज़्यादा स्टॉक्स को रखा नहीं जाता है। और हमारा लास्ट और दसवां फंड है, ये भी मेरा फेवरेट फंड है, जो कि है UTI Flexicap Fund. इस फंड का AUM है 24,900 करोड़ का, जिसमें 3% की ग्रोथ हुई है पिछले साल के मुकाबले। ये भी एक फ्लेक्सी कैप कैटेगरी का फंड है। इन top 10 funds के लिस्ट में से आप अपने अकॉर्डिंग किसी भी फंड में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। ये फंड कौन सी कैटेगरी में आता है वो भी मैंने आपको बता दिया। अगर आपके मन में किसी भी तरीके का इन्वेस्टमेंट के रिगार्डिंग क्वेश्चन है तो आप Telegram, twitter या Instagram पर हमें फॉलो करके अपने क्वेश्चंस को पूछ सकते हो। मैं आपकी क्वेरीज को सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। होप ये video आपको पसंद आया होगा। अगर ये video आपको अच्छा लगा तो लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो। Thank you.